जादफपूर में एक छात्री की रहस्में मौत की बाद बार बार कैमपस में सेसी टीवी कैमरा लगाने की मांग उठ रही है आखिरकार शनीवार को जादफपूर यूनिवर्सिटी की कैमपस में सेसी टीवी कैमरा लगाने का काम शुरू हो गया बेर्विल की ओर से परिश्वर में CCTV में कैमरा लगाने का काम से आज से शुरू कर दिया गया है विशे विडाले के पांट परिवश दुवारा और विंदो भवन के सामने कैमरे लगाए जाएंगे कोरंति CCTV कैमरा जादवपूर परिशर को कवर करेंगे इन में से 26 CCTV कैमरा परिशर के अलग-अलग हिस्सों के निगरानी की जाएगी वहीं तीन कैमरे सर्वर रूम के अंदर गटी वीडियो पर नजर रखा जाएगा यानि जिस कैमरे में CCTV कैमरे का DVR और मॉनिटर रखा जाएगा वेर्बिल के प्रोजेक्ट हेट शुबांकर पाल जो जादवपूर में CCTV लगाने का परिभारी है उनका मानना है कि इन CCTV कैमरे को लगाने का काम अगले 15 दिनों तक पूरा हो जाएगा जादवपूर में एक छात्र की रहस में मॉनिटर जादवपूर में एक छात्र की रहस में मौत की बाद बार बार कैमपस में CCTV कैमरे काम से आश्य शूरू कर दिया गया विशेफ इदाले के पांच परिवश दुवारा और विंडो भवन के सामने कैमरे लगाई जाएंगे कोरंती चिची टीवी कैमरा जादवपूर परिशर को कवर करेंगे इन में से 26 कैमरा परिशर के अलग अलग हिस्सों के निगरानी की जाएगी वहीं तीन कैमरे सर्वर रूम के अंदर गटी वीदियो पर नजर रखा जाएगा यानि जिस कैमरे में CCTV कैमरे का DVR और मॉनिटर रखा जाएगा वेर्बिल के प्रोजेक्ट हेट शुबंकर पाल जो जादवपूर में CCTV लगाने का परिभारी है उनका मानना है कि इन CCTV कैमरे को लगाने का काम अगले 15 दिनों तक पूरा हो जाएगा प्रोजेक्ट प्रोजेक्ट शुबंकर जाएगा